भारत और इंग्लेंड के वीच खेले जा रहे पहले टेस्स के तीसरे दिन, इंग्लेंड ओवर नाइट स्कोर 555 से अपना इनिंग शुरू किये 185 ओवर की पहली गेंद पर डॉम बैस तॉस अब गेंद को मिद्विकेट के ऊपर से बाउंडरी लगाए लेकिन अगली ही ओवर की तीसरी गेंद पर डॉम बैस जस्पृत गूमरा की गेंद बाजी पर लबी डवल्यू के रूप में आउट हो गए गूमरा के लिए तीसरा और भारत के लिए नवा विकेट 187 ओवर के तीसरी गेंद पर जैक लिच टॉस अप और आउटसाइड ओफ गेंद को बॉलर के सर के ऊपर से चौका लगाए और 191 ओवर की पहली गेंद पर जेमस अंडर्सन टॉस अप अराउंड ओफ गेंद पर क्लीन बोल्ड हो गए ये रवी चंदर अश्विन के लिए तीसरा विकेट और इसी के साथ इंग्लैंड का पहला इनिंग 578 रन पर समाप्थ हुआ इंग्लैंड के बल्ले बाजों में सारे खिलाडियों ने अच्छा खेल खेल कर टीम स्कोर 578 पहुचाने में अपना अपना भूमी का अच्छे से निभाया भारत ने दो विकेट लेने और पारी को बंद करनी के लिए क्या किये इस छोटे से चरन में भारतियों को एक बार फिर निराशा हुई भूम्रा ने तीसरी नई गेंद के साथ बेस को आउट किया पंत ने स्टंपिंग का मौका बनाया था लेकिन अश्विन चूग गए और तुरत अश्विन आखरी विकेट लेने में देर नहीं किये अब भारतिय बल्ले बाजों के लिए एक बड़ा काम ओपनिंग करने आये हिट मैं ब्रोई शर्मा और युवा कि लाड़ी शुबमन गिल्ड इंग्लैंड की और से जेम्स एंडर्सन गेंद बाजी शुरू किये दूसरी ओवर की आखरी गेंद पर भारत के लिए पारी की पहली सीमा शुबमन गिल्ड शॉट गेंद को मिडविकेट के माधियम से पहला बाउंडरी लगाए और अगली ओवर की तीसरी गेंद पर फिर एक बाशुबमन गिल्ड गुटलैंड गेंद अराउंड ऑफ चौथी ओवर की दूसरी गेंद पर रोही शर्मा फुलर और मिडिलेंड लेग गेंद को स्क्वेर लेग के माधियम से फ्लिक करते हुए चौका लगाए लेकिन अगले ही गेंद पर रोही शर्मा कैच आउट हो गये इंगलेंड के लिए शुरुवाती सफलता और भारत के लिए पहला जटका रोही शौटिश लेंद गेंद को शौट मारने के चकर में जॉस पटलर को कैच देकर आउट हो गये जफा आर्चर के लिए पहला विकेट चटी ओवर की दूसरी गेंद पर चतेश्वर पुजारा फुलर और मिडल गेंद को मध्य विकेट के माधियम से चौका लगा है। साथवी ओवर की तीसरी गेंद पर शुबमनगिल फुलर और अन्द पैट गेंद को स्क्वार लेक के माधियम से बाउंडरी लगा है। उसी ओवर की पांचवी गेंद पर शुबमनगिल फुलर गेंद को मिड विकेट के माधियम से फ्लिक करते हुए उपर की ओर से ड्राइब किये और गेंद सीधे जेमस एंडर्सन ने कैच करके उन्हें आउट किया आर्चर के लिए दूसरा विकेट 11 ओवर की दूसरी गेंद पर पुजारा शाट एंड आउटसाइड ओव गेंद को बिंदू के माध्यम से अंतराल में चौका लगाए अगली ओवर की पांचवी गेंद पर पुजारा फ्लोटेड ओन लेग गेंद को डीप मिट विकेट के शेत्र में बाउंडरी मारें पहला सेशन खतम होने तक भारत 14 ओवर में दो विकेट के नुकसान पर 59 रन बनाए इंगलेंड के लिए यह सत्र अच्छा रहा भारत के बल्ले बाजों में रोई शर्मा केवल 6 रन बना कर आउट होकर निराशा किये वही शुबमंगिल अच्छा खेल रहे थे लेकिन एंडर्सन के जवर्दस कैच की वज़े से उन्हें आउट होना पड़ा वे 28 गेंदों में 29 रन बनाए अब कोली के कंधे पर बहुत बड़ा जिम्मेदारी है इंग्लैंड के गेंद बाजों में जवफा आर्चर जवर्दस गेंद बाजी करते हुए शुरुआत में ही दो विकेट लेकर भारत को पीछे रखे भारत दूसरे सत्र में बहुत ही धीमे धीमे खेल रहे थे लेकिन 25 ओवर की चौती गेंद पर विराट कोली अरांड आफ गेंद को फ्रन्ट फूट आकर डिफेंड करने गए लेकिन गेंद इंसाइट एज होकर गेंद सीधे पॉप के हाथ पर गया और वे कैच आउट हो गए डॉम बेस के लिए पहला विकेट और ये भारत के लिए बहुत ही भारी जटका इस विकेट से इंग्लैंड बेहत खुश थे 27 ओवर की तीसरी गेंद पर अजिंकर रहा ने फ्रन्ट फूट आकर आफ साइड में शाट मारने की कोशिश किये लेकिन जायरूट शांदार कैश लेकर उन्हें आउट किये डॉम बेस के लिए दूसरा विकेट इंग्लैंड के लिए दोविशाल विकेट पुजारा और कोली एक बड़े स्टैंड के लिए तयार हो रहे थे लेकिन एक अच्छी गेंद पर बेस कोली से भैतर हो गए और बेस ने रहाने को भी आउट करके भारत को भैंकर परिस्तिती पर ला दिया 30 ओवर की पहली गेंद पर रिशपपन आर्चर की गेंद बाजी पर फाइंड लेग शेत्र में चौका लगाए और अगली गेंद में भी उन्होंने लगातार बैक टू बैक बाउंडरी मारा 31 ओवर की पांचवी गेंद पर चतेश्वर पुझारा डाम बेस की गेंद बाजी में इड़ ऑफ के माध धियम से चौका मारे और अगली गेंद में भी पुझारा फिर एक और बार मिड ऑफ के माध धियम से ड्रिल करते हुए बाउंडरी लगाए 32 ओवर की चौती गेन पर रिशब पन तॉस अप एन अरांड ओफ गेन को लांग ओन के उपर से छक्का लगाए इसी के साथ भारत 100 रन पूरा किये और अगली गेन में भी पन्त बेस की गेन बाजी में फिर एक और बहतरीन छक्का लगाए 34 ओवर की पहली गेन में भी रिशब पन तॉस अप अरांड ओफ गेन को बल्ला घुमा के छक्का लगाए 36 ओवर की पहली गेन में पांत जैक लिच के गेन बाजी पर जबर्दस छक्का लगाए यह उनका चौता छक्का रहा इसी के साथ पन्त और पुजारा के वेच पचास रनों की साज़दारी पूरी हुई 38 ओवर की पांचवी गेन पर चतेशवर पुजारा टॉस अप अरांड ओफ गेन को मिट विकेट के माध्यम से फ्लिक करते हुए बाउंडरी लगाए अगली ओवर की पहली गेन पर रिशव पन्त टॉस अप अरांड ओफ गेन में चौका लगाए 40 ओवर की पहली गेन पर चतेशवर पुजारा टॉस अप अरांड ओफ गेन को कवर के माध्यम से बाउंडरी लगा कर अपना अर्धुशतक पूरा करे और उसी ओवर की पांचवी गेन पर पन्त ने भी वाइड आउटसाइड ओफ गेन्त को मिडव के माध्यम से चौका लगा कर अपना अर्धुशतक पूरा किया दूसरा सेशन खतम होने तक भारत 40 ओवर तक 4 विकेट के नुकसान पर 154 रन बनाए भारत के बल्ले वाजों में पन्त और पुजारा दोनों ने अपना अर्धुशतक पूरा किया हाला कि कोली और रहाने के आउट मुनी के बाद भारत भैंकर स्थिती पर आ गई थी लेकिन पन्त ने आकर किरन की उमीद जगाया यह सत्र काफी मनुरंजक रहा इंग्लैंड के गेंदवाजों में डॉम बेस ने दो विशाल विकेट लिये 47 ओवर की पहली गेंद पर रिशप पर शॉर्ट एंड वाइड आउट साइड ऑफ गेंद को कवर पॉइंट के माध्यम से चौका मारे उसी ओवर की आखरी गेंद पर पंथ शॉर्ट एंड वाइड आउट साइड ऑफ गेंद को कवर के माध्यम से एक और बाउंडरी लगाए अगली ओवर की पहली गेंद पर चतेश्वर पुजारा फुल तॉस गेंद को मिड़ाउन के माध्यम से चौका लगाए 45 ओवर की पहली गेंद पर रिशपपन गुडलन्द आउटसाइड ऑफ गेंद को स्लीफ और गुली फिल्डर के बीच से चौका मारे 47 ओवर की चौती गेंद पर चतेश्वर पुजारा शाट अराउंड ऑफ गेंद को स्क्वेर लेक पर पीछे की और से फुल करते हुए बाउंडरी लगाए इसी के साथ पुजारा और पंत के बीच 100 रनों की साजेदारी पूरी हुई 49 ओवर की चौती गेंद पर पुजारा टॉस अप अराउंड ऑफ गेंद को कवर शेत्र में एक और बाउंडरी लगाए लेकिन 51 ओवर की चौती गेंद पर चतेश्वर पुजारा डॉम बेस के गेंद बाजी में रोरी बंस द्वारा कैच आउट हो गए डॉम बेस के लिए तीसरा विकेट 52 ओवर की चौती गेंद पर रिशपपन टॉस अप एंड मिटरी गेंद को फिल्डर के ऊपर से बाउंडरी लगाए उसी ओवर की आँखरी गेंद पर रिशपपन टॉस अप एंड आउटसाइड ओफ गेंद को लांगाउन के ऊपर से चपका लगाए इसी के साथ भारत का दोसर रन पूरा हुआ 54 ओवर की तीसरी गेंद पर वाशिंग्टन सुन्दर टॉस अप एंड आउटसाइड ओफ गेंद को कवर के माध्यम से चौका लगाए अगली ओवर की पहली गेंट पर वाशिंग्टन सुन्दर, फुलर गेंट को मध्य के माध्यम से ड्रिल करते हुए बाउंडरी लगाएं और उसी ओवर की तीसरी गेंट पर सुन्दर फिर एक और बार शॉट एंड आउटसाइड ओव गेंट को बिंदू के माध्यम से चौका लगा है। 57 ओवर की पहली गेंट पर रिशब पंथ फुल टॉस और मिडल गेंट को स्क्वार लेक्ष शेत्र में चौका लगा है। लेकिन उसी ओवर की चौती गेंट पर पंथ डॉम बेस की गेंट वाजी पर जैक लिच द्वारा कैच आउट हो गये। डॉम बेस के लिए चौता विकेट। शट्चर ओवर की आँखरी गेंट पर वाशिंग्टन सुन्दर फुलिष आउटसइड ओफ गेंट को कवर के माध्यम से चौका लगाए। तीसरा सेशन खतम होने तक भारत 74 ओवरों में 6 विकेट के नुकसान पर 257 बनाए। भारत के बल्लेबाजों में रिशव पंत बहुत शांदार खेल खेले लेकिन शतक नहीं बना पाए। पुजारा भी अच्छा प्रदर्शन दिये। और वाशिंटन सुन्दर 33 एवां अश्वीन 8 रणों से क्रीज पर मौजूद है। इंग्लैंड के गेंट बाजों में डॉम बेस जवर्दस गेंट बाजी करके चार विकेट लिये। वही आर्चर दो विकेट लिये। पुजारा लिए बाजू जो झाले से क्रीज विकेट लिये। पुजारा भी मौजदन दिये आर्चर दो पर दो विकेट लिये।